Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे CRPF कांस्टेबल एक लाख तीस हज़ार पदों के बारे में, जिसकी एक नई अपडेट जारी कर दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम CRPF नई भर्ती 2023 डिटेल्स चेक करेंगे। अगर हम ऑर्गेनाइजेशन नेम की बात करें तो हमारा organisation name central reserve police force यानी CRPF की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। अगर हम टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो हमारा type of employment government job होने वाली है। अगर हम टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतीस पदों के लिए भर्ती रखी गई है। जॉब लोकेशन की बात करें तो हमारा जॉब लोकेशन वेरियस पोस्ट पे अभी रखा गया है, यानी वेरियस पे रखा गया है, बहुत ही जल्द जारी की जाएगी। पोस्ट नेम की बात करें तो हमारा पोस्ट नेम कांस्टेबल जीडी के पदों के लिए भर्ती रखी गई है। अगर हम अप्लाई मोड की बात करें तो हमारा अप्लाई मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी इंडिया के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन ही आवेदन कर पाएंगे। अगर हम CRPF नई भर्ती 2023 वैकेंसी डिटेल्स चेक करें तो सबसे पहले कांस्टेबल मेल कैंडिडेट्स की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए एक लाख पच्चीस हज़ार दो सौ बासठ वैकेंसी रखी गई है। फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए चार हज़ार छः सौ सिक्सटी सेवन वैकेंसी रखी गई है। अगर हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो हमारा क्वालिफिकेशन अगर आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से सिर्फ दसवीं पास की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम CRPF कांस्टेबल नई भर्ती 2023 एज लिमिट की बात करें तो आपको एज लिमिट, अगर हम मिनिमम एज लिमिट की बात करें तो 18 साल रखा गया है और मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो 23 साल तक रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर 23 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग। अगर हम S C S T candidates की बात करें तो 5 साल की छूट दी जा सकती है और ओबीसी कैंडिडेट की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 साल की छूट देखने को मिल सकती है। अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो हमारा सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले हमें ऑनलाइन रिटन एग्जाम देना है, सीबीटी मोड यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी पीईटी, उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट यानी पीएसटी देना है, उसके बाद स्किल टेस्ट हमारा किया जाएगा, उसके बाद हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, उसके बाद हमारा मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाएगा, उसके बाद हमारा फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। अगर हम CRPF नई भर्ती 2023 इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम बात करें, अगर हम स्टार्ट डेट की बात करें तो हमारा स्टार्टिंग डेट अभी कमिंग सून पे रखा गया है, यानी बहुत ही जल्द जारी कर दी जाएगी। अगर हम लास्ट डेट टू अप्लाई की बात करें तो हमारा लास्ट डेट टू अप्लाई भी अभी कमिंग सून पे रखा गया है। जैसे ही इसकी कोई और भी नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। अगर हम CRPF constable नई भर्ती 2023 एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो हमारा एप्लीकेशन फ़ीस अगर हम जनरल कैंडिडेट्स की बात करें तो सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। ओबीसी कैंडिडेट्स की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए भी सौ रुपये की फ़ीस रखी गई है। एससी एसटी कैंडिडेट्स की बात करें तो एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए नील यानी एससी एसटी को कोई भी फीस पे नहीं करना है। अगर हम पेमेंट मोड की बात करें तो हमारा पेमेंट मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग किसी भी माध्यम से आप अपना फीस पे कर पाएंगे। अगर हम CRPF कांस्टेबल नई भर्ती 2023 पेमेंट की बात करें यानी सैलरी और पे स्केल की, तो सबसे पहले हमें पैंतीस हज़ार रुपये सौ पैंतीस हज़ार सौ रुपये से लेकर sixty nine thousand one hundred तक पर मंथ दिया जाएगा। अगर हम लेवल फोर की बात करें हेड कांस्टेबल जीडी कांस्टेबल के लिए तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक रखा गया है। अगर हम constable general duty level three की बात करें तो लेवल थ्री में हमें इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर sixty nine thousand one hundred तक पर मंथ दिया जाएगा। अगर हम CRPF कांस्टेबल नई भर्ती 2023 physical eligibility detail test details की अगर हम बात करें तो सबसे पहले अगर हाइट की बात करें, अगर हम हाइट की बात करें फॉर फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 162 सेंटीमीटर, नॉर्थ इंडिया कैंडिडेट्स के लिए 150 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम मेल कैंडिडेट्स की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए 169 सेंटीमीटर और नॉर्थ जोन कैंडिडेट्स के लिए 160 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम chest only for male candidates की बात करें तो 77 टू 82 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम CRPF कांस्टेबल नई भर्ती 2023 इंपॉर्टेंट लिंक की बात करें तो मैंने इसका लिंक आपको आई बटन में प्रोवाइड करा दिया है। आप इस वाले लिंक पे क्लिक करके ऑफिशियल साइट पर विजिट कर पाएंगे। अगर आप नोटिफिकेशन चेक करना चाहते हैं तो इस वाले लिंक पे क्लिक करके आप यहां से नोटिफिकेशन चेक कर पाएंगे। अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वाले लिंक पे क्लिक करके आप यहाँ से डायरेक्ट अप्लाई कर पाएंगे जब इसकी लिंक एक्टिव हो जाएगी। अगर आप भी CRPF कांस्टेबल नई भर्ती 2023 के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो जैसे ही इसकी कोई और भी नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।